हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ बिसमिल्ला रह्मान रहीम असलाम अलेको नाजरी दुनिया न्यूस पर आप देख रहे हैं प्रोग्राइम नुक्त नजर मैं हूँ आपका मेस्पान मुहमद अच्छमल जामी मेरे साथ तश्रीफ रखते हैं मुझीब और रहमान शामी साहब अब शाहिम साब आज हम बात करेंगे प्रोग्राइम के शुरू में जो कौमी असेमली में हलका बंदियों से मतालिक बिल पेश किया गया है और खत्मे नबूव से मतालिक हलफ नामा असल शकल में बहाल की जाने की बात की जारी है इससे लीड करेंगे और पिर हम बात तो रुबत में उस वाके पर बिल खुसूस हम बात करेंगे विजरे दाखला अबलुचस्तान अनाफसर फराजबुक्टी साहब से लिए जी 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 उनका जिकर भी हम पुरे खांदान समेट उनको एससे पी थे काएम मुकाम हाथ कोईटा में और तीसरा हम मौदू सर जिस हमने आज प्रोग्राम में बात करनी है वो आपको पता एक नई बहस छिट पर एक पर फिर से उसने जनम लिये सरदार्ती नजाम वो कहा जा रहा है कि पारलीमन नजाम से बदला जाए उस बारे में वकालत भी की जारी लिखा भी जा रहा है तो उसके भी मुमकिनात पर हम ज हमेशते हैं कि क्या ताजा इलेक्शन जो है वो पागिस्तान के मसायल का हल है या नहीं तो ट्विटर पे पोल पड़ा है अब उसमेरा आए आपका इजार कीजी हम नशर भी करेंगे जो बिल पेश हुआ है आईनी तरमीमी बिल जी जी उसके बाद आपकी आपका ये सवाल है इरेलिवन्ट हो गए लेकिन अब क्या किया जा कि बिल अभी पेश हुआ सवाल हमने पहले रख दिया था लिक बहस पे जारी है तो समझाना पड़ेगा अब ये बस एक तारीखी नौईत की बात रह गई है जी हाँ तो कौमी असेंबली में सर आज उससे पहले तो स्पिक लफ नामाद दर्च था उसमें कुछ अलफाज का रद बदल किया गया किछी ने उसको इक्तसार कर दिया और वो सारी जमातों ने इतफाक राय से बिल मन्दूर कर लिया फिर सैनेट में पहुचा तो वहां मौलाना हमदुल्ला जे यू आई कि उन्हों ने इसकी निशान द हुआ तो फिर वो उसकी जो हलफ नामा था वो एहद नामा किया था उसको वो हलफ नामा कर दिया गया फिर उसके अंदर जो डेफिनेशन थी ये खत हलफ के जो अलफास जिनमें कुछ समरी जिसकी कर दी गई थी अब वो जूँ के तूँ अलफाज जो है वो बहाल कर दिये गए हैं और ये जो धरना हुआ हुआ था जिस पर खादम हुसाने लिए साब वहां बैटे थे शायद उनका बतालबा भी ये था और एक तो वो कुछ जाहिद हामद साब पर भी गुस्सा उतार रहे थे तो जाहिद हामद साब के बारे में तो उन्होंने तो एक सोचल मीडिया पर पे पेगाम नशर जी उन्होंने अपना पेगाम भी जारी किया था हम कोशेच करें कि वो नशर भी मुकसर कर दें उन्होंने बड़ा उसमें एहद दिया अलब उठाया कि ऐसी को बात मेरा या या रासको लगीदा मुसल्मान हूँ खत्मे नबुवत पे यकिन रखता किसी काद्यानी जो है वो एहमदी हों या लहौरी हों या उन दोनों को या खाद्यानी हो या लहौरी हों दोनों को एक ही जासे समझता हूँ या लहार एसलम से खा़री справ ears को हमारे हां ये एक स्यास्त में ये एक बड़ा मश्गला रहा है माजी में पर तो कई आहम किरदार थो थे हरुन रिशीज साब ने लिखा है कि जर्नल अख्तर अब्दुर्यमान जो है उनके बारे में भी अफ़ाव उड़ाए गई थी जहादे अफ़ानिस्तान का एक बहुत एहम करदार है बलके उनकी कियादत में जंग लड़ी गई उस वक्त वो आईएसाई के सरवरा थे और उसकी फातिह नाम से किताब लिखी हरुन रिशीज साब ने बड़ी मार्के की किताब है और जो बताती है कि कितने द्यानतदार थे आज भी उन्हें लिखा है और किस तरह उन्होंने खामोश तपाई कहते हैं उनके एक एक और वेबसाइट लिए उसको उन्हों पब्लिश है खामोश मुजाहिद क्योंके वो बिलकुल विजिबल नहीं होते थे इन्विसिबल जैसे आईएसाई के सरवरा को होना चाहिए वैसे वोई अखवा में रह जाते हैं उसके बाद पिर जनरल हमीद गुल आए पिर जावेद नासर आए तो पिर उन्होंने तकबीर लगाते नजर आए तो बाराल उन्होंने कहा जी काजी हुसें अमद जैसाद भी एक जमाने में कहने लगा कि अफ्तर अब्दर्रह्मान तो काज़ानी है जी उन पर भी सवाल उठाए और जब उनकी किताब की तकरीब हुई तो उन्होंने लियाकत बलोज साब को रोक दिया कि आप वहां उसमें तक्रीमे चिर्कत नी कहा अब उसके बाद मालूम हुआ कि वो तो रसकोल अकीदा मुसल्मान थे और तो और एक जमाने में मौराल मुफ्ती महमुद साब मरहूम जनरल ज्यावलाग के बारे में ये कहते थे चैले कि ये कादिया नहीं है और एक अरसे तक उनको ये यकीन रहा तो अब हमारे हाँ ये मश्खला है अब ये शाहिद हामद साब के भाई हैं जाहिद हामद जब उनको हम कई नसलों से जानते हैं और उनके रसकोल अकीदा मुसलमाने कोँछ तालोक दूर दूर का नहीं मगर अब सियास्त क्या कही है और हमारी मजभी सियास्त क्या कही है कि उनके बारे में मुशूर कर दिया गया और वो टेली विजिन पे अपने और सोचिल मीडिया पे अपना बैगाम नचल करवा रहे हैं अपना हलव नामा दे रहे हैं अब अब लिया अपना बारे में अगर आपको इस्टबा हो के मुसलमान है कर नामा अगर आपको खामोश रहे तो और बात है अगर लेकर मुसलमान के ओपर ये तोहमत लगाएं कि वो गहर मुसलिम है इससे बड़ा कोई खराब बात नहीं हो सकती आप ने सुरत वाज़े करके अच्छान है, अच्छा और जुनिये, अब यह है कि यह अब अलफाद जूकुते वापस हो गए, अब इसलामबाद हाई कोट ने, शौकत अजी सिदेखी सब्सक्राइब को जो हुकम नामा था, अब ने पहले तुनों ने हुकम दिया था, उसमें से हजब कर दिये गए ते व अब आज इसलामबाद हाई कोट ने अब हुकम दिया है कि जो धर्ना दिया हुआ है जिन्हों ने, जी वो भी खत्म किया है, वो हम धर्ना खत्म करें और अपने अपने घरों को सधारें, बहराल यानि अब एक दाइरे का सफरता ये, जहां ते चले ते वहां पहुंच गया आप पता नहीं किस बाबों के हाथ में मामला होता है, वो किस तरीके से ड्राफ्टिंग करते हैं, किस तरीके से असेम्ब्लियम बनाते हैं, तो आइंदा से इस मामले में बहुत इहत्यात करनी चाहिए, ताकि जज़बात को मुश्टाहिल होने का मौका न मिले। चले, अब अबूरी रिजल्ट आया है, तो वो कह रहे हैं कि जो हत्मी रिजल्ट इनका बाद में आएगा अपरेल में, तो अब ये है कि ये जो अबूरी नतीजा है, इसके मताबिक हलका बंदियां कराने की अजाज़त दे दी जाएं, क्योंकि आएन ये खायता है, वारु सतार साब अबलबता इससे कुछ इतफाक आज दे दे करते हुएं, आएं, दो हजार सत्रह जो है, का कानून जो है, उनकी राइश शमारी उसके मताबिक होगी, देगे, हमारा दस्तूर कहता है कि जब मर्दम शमारी हो जाएं, तो फिर अलेक्शन जो है, उस मर्दम शमारी के ताबिक बिल्कुल, बिल्कुल, और निशिस्तों की तकसीम उसके मताबिक होगी, अब ये जो मर्दम शमारी हुई है, इसके हत्मी नताइज तो आएंगे, अपरेल में, उसके बाद फिर वक्त पे अलेक्शन मुन पिर नहीं होगा, इसलिए तर्मीम ये की गई है, ये की जा रही है कि जो अबूरी नताइज हैं, उनको इस वक्त अलका बंदियों की बन्याद बना लिया जाए, इसमें पंजाब जो है, उसकी साथ निशिस्ते कम हो जाएंगी, और जो खैबर पक्तुल, की अब लगस्तान की सीटें बढ़ेंगी, इसलामाबाद की एक सीटें बढ़ जाएं अच्छा ये शाकर सुलंगी, इसमेली से बाहर निकले हैं जरब, उनकी बात सुन लेते हैं पहले, दस्तियाब नहीं होंगे हमें, कोई बात नहीं दस्तियाब हो यह ना, पहले एक बात सुन ले आप, मुकमल कर ले, इस वक्त ये जो बिल है, इस पे कुल असमेली के दो तह बात तादाद पूरी हो सके, अब अफशाकर सुलंगी साथ पूछा, सुलंगी सब ये बताएं कि फारुक सतार सब किन तहफूजात का इदार करते रहें, और शेख आफ़ताब के बारे में तलाया है, कि वो जो शामी सब नक्ता उठा रहे हैं, कि दो तहाई एक सरीयत के ल पूजिशन के पास तो जाहर है नहीं, तो अब ये हकूमत की ही जमेदारी है, कि ये हकूमत अपने अरकान पूरे करे, लेकर एवान में, अपूजिशन भी तो होगी ना, क्योंकि हकूमत के पास, शामी सब वो कह रहे हैं, कि महज अपूजिशन की बनियात पर तो नहीं पूरी हो, शेक अफ्दाब उसके लिए मुसलसलजिद और जाहर है, अरकान से राब्ते शाम्से कर रहे हैं, अब ये एवान में जो अरकान की ये तएवान मात्तु, हम भी तज़जब के कि शिकार हैं कि 228 से शायद कम हो, और अज अज़狀य पूरी नहो, ये पास नहो सके लेकिन कोशिश की जा रही है कि आज ही मनजूर कराई जा सके और जो फारूक सतार के रिजर्वेशन है कि आबादी कम की नहीं गई है कराची की 98 में जो थे 7000 बिलाग थे अब 14000 बिलाग बने हैं नहीं बिल्कुल बना लेंगे लेकिन तफ़ुजात इनके दूर कर लिए गए हैं अमकेम के फारूक सतार ने एलान कर दिया है एबान में के हम वोट देंगे लेकिन अपने तफ़ुजात के साथ जो दूर किये जाएंगे आगे चलकर 5% की इनुने दुबारा गिल्टी कराने का बादा किया है हकुमत ने इनके डिमान थी कि 10% की दुबारा गिल्टी कराई जाए बिलाग की लेकिन हकुमत ने 5% पर उनको राजी कर लिया है वो वोट देने के लिए राजी हो गए है तफ़ुजात के साथ तो हो सकता है कि आज मनदूर हो जाए और हो सकता है कि कल मनदूर हो अब बिल्कुल दोनुं इमकानाथ मुजूद है चले बहुत शुक्रिया वो यही तो कह रहे हैं ने कि शेफ आफ़ाव है चीफ वहिप है जी चीफ वहिप का काम यह होता है उसका एक्सेंपल जो है दोबारा होगा ताकि उनके तहफ़ावजात को दूर किया जा सके अच्छा एक बात तो बताईए एक सीसेई के जलास में तो प्रवेस खटक साब भी मौजूद है तहरी कि अनसाफ की नुमाइंदगी और सूबे की नुमाइंदगी करते हुए तो वहां पर इतफाख करके नए एलेक्शन के हवाले से कि मुखरा मुदध पर हूँ जो तैया हुआ बात ये नही है नए एलेक्शन हो ही नही सकते हैं नहीं मैं गुजारश कुछ और कर रहा हूँ ना मैं ये कह रहा हूँ कि वो इतफा कर किया है कि मुकर्रम मुद्ध पर जो प्लैन डिसकस हो रहा हूँ उस पर हम एगरी करते हैं कि जब भी होंगे और इस नही अलका बंदियों के तैद जो अभी डिसाइड किया जा रहा है ले कि पुरानी मर्दम शुमारी पर करा दिये जाएं तो अब ये तर्मीम जिससे इतफाक हुआ है उसके बाद तो फिर फूरी इंतखाबात का मुतालबा जो है वो खत्म हो गया दम तोड़ गया चले इसाग डार साब का जिकर खैर अब जी अगला मौदू पहले तो नाकाबल जमानत वारंट गिरफतारी उनके जारी हुए उसके बाद अब नैब ने आज एक साड़े तीन सतरी प्रेसलीज जारी की जिसमें उन्हें बताया कि उन्हें वजारते दाखला से राब्ता किया है कि इनका नाम एसील पर डाल दिया जाए सिफारिश कर दिये बकायदा उनका नाम एसील पर डालने के लिए उसने एक तीन सफ़े का फैसला भी जारी किया है जिसमें उनके मेडिकल सर्टिफिकेट को रिजेक्ट करने की वजुहात बताई हैं और आपको याद होगा कि जब यह तो अब एक एसील होता है कि जब एक आदमी मوجود है तो उसको मुल्क से बा आएं तो क्योंके आफस क्यों आएंगे चाह यही मौग हमारा एक तो यह कि वो इस्तीफा कि नहीं दे रहे इतना सब होने के बात किस चीज़ कीवजह से वज़ेश के रिजेद हैं की स्तीफा न हैंसी आइनगे तो इस बारे में नहीं पहली दूब ही एक उनके हमें तो अतावर हमार साभ को मतारू फ्रारा सीने सहाफी मारूफ कॉलम नवीस वो इस बारे में कुछ खबर रखते हैं कि डार साभ वापस आएंगे या नहीं आएंगे उनका पीफास देंगे या नहीं देंगे जी स्थाम अलेकुम से उनको क्या महसूस हो तक क्या इसमें से कैसे मज़ाज है और डार साभ की मुश्किला तो बढ़ती दिखाई दे रही है हर गुजरते दिन के साथ जाहरे उनके उनकी मुश्किलात बढ़ रही है और उनका जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वो भी मस्तरत कर दिया गया है और उनका नाम E.C.L. पर डालने की सफारश कर दी गई है और अभी हुदैबिया केस जो है उसके वो काबले समाता है दोबारा खुल सकता है या नहीं इस पर सुप्रीम कोट ने अभी फैसला देना है बेंच तो पहला तूट गया है अब नया बेंच बनेगा फिर वहां अर्दास नैप की पे पे अपील पेश होगी फिर इसागडार के खलाब शुरू होई है अब शामी साब मैं वो भी जग्रीफ खांदान का हिस्ता है ना नवाश चलीजी साब के बेटी उनके बेटे से बैए हुए है उनको जिस तरह सिंगल आउट किया गया है यह सवार जाजा असल साब ने बड़ी तोजी पेश की ती कलम दिलाए हैं और उनके नहायत करीबी दोस्त हैं देखे जून दोजार पंदरा में पंदरा जून को भी बलके जरदारी साब ने एक बड़ी तक्रीर की और कहा जी मैं इंच से इंच बजा जूँगा आप तो तीन साल के लिए हैं हम हमेशा हैं और जाहरा है उनका ठीक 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 उसके बाद वो फारण मुलक से बाहर चले गए उसके बाद उनके मौतमिद अलाए डाकर आसम को जो है वो अताप का निशाना बनाया गया और कहा गया जी साड़े तीन सो से लेकर चार सो अरब तक करॉप्शन की है अपने असबतारों में इनोंने देशतगर महज़ा में एक बड़ी तब्दीली आ चुकी और उसमे से मुक्तदर कुवतों के साथ उनका रविया नरम नजर आता है डॉक्टर आसम हुसैन का नाम एसील से भी निकाल दिया गया है यहादा आज उनको बाद गाने की इजाज़त दे गई वो अलाज के लिए बाहर चले जो बाहर चले गए जो बाहर गया हुआ है उसका नाम इस्रीयल में अब देखिए इसाथ डार साथ पर पर पनामा केस के हुआले से पहला यह लगा कि उनके जो वसाइल हैं वो उनकी बजाहर आमदनी से बहुत ज़्यादा है यह एक अमूमी किसम का लगा सकते हैं यह तो मि साथदार तो बकाइदा एक चार्टिड अकाउंटेंट है अगर रहा है जाहर है उसके वसाइल अपने होंगे यहां पर तो ऐसे टाइकून है जो 20 साल पहले साइकल चलाते थे और अब उन्होंने बड़े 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 लोगों को अपनी जेब में डाला हुए और उनके वसाइल इतने हैं कि इसाथदार उनके आगे कोई हैसियत नहीं रखता उनको तो कोई पूछता नहीं अब इसाथदार पर इल्दाम लगाया गया कि बयान मीन्स उसके वसाइल है वहां कोई मतायन नहीं मिला तो फिर सुचा गया किस में इसका नाम है खुदाइबिया केस को शुरू करने का हुक्व दे दिया गया अब मुझे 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 बताएं डार साब वापस आ रहे हैं या नहीं देखे मैं कुछ नहीं कह सकता लेकर जो हालात हैं वापस क्यों आएंगे वो आते ही गिस्ता हो जाएंगे और आपने अपने गुफ्तुवों में जामी साब इं सुर्चाल अप्वड हो गई है ऐसे मैंने सुना यह है क्या दो तीन बाते हैं एक बात तो कहीं आ रही है कि जो हमारे अबासी साहब है वजिर आजम वो शायद खुद ही ये चार्ज रख लेंगे वजारते खदाना मिफ्ता साब की खबर भी आई थी लेकि अपने बास नही कमेटी बना देगी एक तसादी राप्ता को कमेटी के चेर्मेन की तो उन्होंने उदा खुद रख लिए ये इसागडार साब को था और मुश्टर का मुफादात की कौंसल में उन्होंने एसन इकबाल साब को उनकी जग़ा पर नॉमिया तो बाहर से आत्मी आया तो हमारे तरीन साब है ना उनका नाम भी लिया जा रहा है के वैडवाइजर आ सकते हैं ठीक है अब बिरेक बाद और उस बेख साथ का मने अगास किया कि क्या सदार्ती निजाम पारलीमानी निजाम का मतबादल है क्यूं कैसे ममक्यून हो पाएगा एक बरेक के बाद इस बहस को आग बढ़ाएंगे हमारे साथ रहेगा वेलकम बेक नाजजीन शामी सब एक बहस ये है कि मुलक को जो दरपेश मसाइल है उनका हल पारलिमनी निजाम में नहीं रहा ये निजाम फरसूदा हो चुका है इसके जगा सदार्ती निजाम को ले आया जाए तो शायद हमारे मसाइल हल हो जाएं पर्फेसर डॉक्टर अतावर रह्मान साभ ने परसूदा एक बड़ा धुमादार कॉलम लिखा जवाब में हामिदमीर साभ ने उसका जवाब भी दिया रद किया आपने ये दोनों निजाम देख रखे हैं पाकिस्तान में क्या ये मुम्किन है कि सदार्ती निजाम पाकिस्तान के मसाइल हल कर देगा देखे सदार्ती निजाम के एक अपनी खूबी है और पार्लेमानी निजाम के अपनी खूबी है और जमुरियत में ये दोनों निजाम चलते हैं और एक फ्रेंच सिस्टम है उसमें सदर और वजीर आजम के मुझतर का एक्तियारात होते हैं और उसके बाद जर्मनी का एक अपना नदाम है चांस्टर होता है तो मुखतलिफ मुलकों में मुखतलिफ नदाम चलते हैं और ना तो हम यह कह सकते हैं के सदार्टी नदाम गहर जमूरी और ना ये कह सकते हैं कि पार्लेमानी नजाम फर्सुदा हो चुका है जहां जहां बरतानिया की हुकूमत रही है जहां पार्लेमानी नजाम चलता है इंडिया जो सब्सक्र बड़ी जमूरियत दुनिया की वहां पार्लेमानी नजाम चल रहा है बंगला देश में तजर्बा हुआ जब शेख मुझी पर रहमान साथ जो है उन्होंने बंगला देश के पहले सदर बने वो तो उन्होंने वाद सदार्ती निजाम काइम कर लिया बलके और तोर उन्होंने यक जबाती हुआ हो कॉमत भी काइम कर ली शर्फ एक पार्टी थी वहां लेकर चला नहीं और उसके बाद सदर मतखिब होते रहे बिल आखर परलेम्निन निजाम की और पारलेमानी निजाम को बहाल किया इस अब भी आप देखिए कैनेडा में और आ आई है वो आई है बरतानिया की बरतानवी हकूमत के बरतानवी कब्जे के बात तो फिर इसलिए यहां के लोगों के मज़ाज में भी पारलेमानी जमूरियत जो है बरासिक हो गई बरुने मुलक हैं तो अब हुआ उन्हें ने वह पर टैली फून लाइन पर मौजूद हैं बर साइंस और टेकनालोजी एंड एचिसी की साविक चेर्में धिनाब डॉक्टर तावरेमान सब्सक्राइब जिनके कॉलम का मैं ने जिकर किया वो टेली फून लाइन पर मौजूद है तो हमारी गुदारिश आफसे यहां कि यह निजाम नाफस कैसे होगा यह दस्तूर हमारा जो है वो तो पार्लेमानी तरसका है तो बाराब किस तरीके से सदार्ती निजाम नाफस कर सकते हैं जवाब अपने कॉंसिक्यूशन में उन्निस अमेंडमेंट कर सकते हैं बीस अमेंडमेंट कर सकते हैं तो 21 वी अमेंडमेंट भी कर सकते हैं इसी कॉंसिक्यूशन के अंदर करना है बिसिकली यहां जमॉरियत की बात पूरी है इसको आमरियत से कंध्यूज ना करें दुनिया के 50 मॉमालिक पे सदाथी निजाम जमॉरियत है अमरीका समय है फाइदा ही होता है निजाम जमॉरियत के अंदर के जो मिनिस्टर्व हैं वह आप स्पेशलिस्ट हर फील्ड के वो लोग आम तोर पे एलेक्शन, नॉर्मल एलेक्शन में पार्टिस्पेट करना पसंद नहीं करते। तो यह जो है, यह एक बहुत बड़ा फाइदा होता है, क्योंगे आज की दुनिया स्पेशलाइजेशन की दुनिया है, और वही मुमालिक तरफी कर रहे हैं। जो मैंने समझ दिया है, कि जो आज की दुनिया है, वो एल्म की दुनिया है, नॉलेज एकॉंदमी की तरफ पढ़ लाए हैं। ऐसे लोग हैं जो समझते हैं, कि आज की दुनिया जो है, वो एल्म की दुनिया है, उनको एक और एमेंडमन्ट करना होगा, जिसमें हमारी पार्टी इसके तहथी पुलिटिकल तरीके से ही इसको करना होगा निफास, मैं मिलिटरी इंटर्वेंशन का वेकाइल नहीं हूँ, जम्हूरी तरीके से ही इसको तब्दीर करना होगा। गहर जमूरी तरीके से तब्दील का मैं खायर नहीं है। बाती है कि एसे लोग स्क्रीन करें और वो स्क्रीन से बुदरें और लेकिन इंटिकल पार्टी अपने मेंबर नॉमिनेट करें लेकिन एक इंडिपेंट स्क्रीनिंग बाड़ी होनी चाहिए जो देखे कि यह लोग कादिल हैं इमानदार हैं इनके उपर को ऐसी चीज़ नहीं स्क्रीनिंग सिस्टम की सिर्फ बाती है तो डॉक्सर जो इंडिया में इंडिया में जो राजिया सवा है उसमें लोग नॉमिनेट किये जा सकते हैं और इसी तरह से अगर हम अगर हम यह सा कर लें कि कुछ सीटें बढ़ा दें कौमी असंबली की स्पेशलिस्ट के लिए ता में लेकिन आपने देखा किस तरी के लोग टेक्नो क्रैस के तौर पर नॉमिनेट हुए और वो अपने पार्लिमानी निजाम जो है वो पाकिस्तान में नहीं चल सकता हो और आज़ाद मुहमद अभी जिना का अपने हाथ का लिखा हुआ मेरे पास कागद मुजूदा जो डा बात है लेकर बारा इस से खता नजर काइद आज़ादम ने ये बात भी तो कही थी ना कि जो असम्बली है जो दस्तूरिया है उसको दस्तूर बनाने का हक है और उसी को दस्तूर बनाने चाहिए मैं पैसे बिल्कुर एकरी करता हूँ लेकिन एक दुन्या में जैसे मैंने आप से अर्थ किया कि दो किसम की जम्बूरिय निमाज दाम चल रहे हैं सदार्थी निमाज दाम जम्बूरियती बहुत सारे ममालिक में बहुत सकसेस्फुली चल रहा है और उसमें फायदा ये होता है कि जो सादर मंतखिब होते हैं वो अपनी मर्जी के टॉप स्पेशलिस हर फील में चुल लेते हैं और इसी वज़ा से उसमें आसानी रहती है जो कि पारलिमंट में अक्सर जो आपके जो टॉप दिमाग है इस फफ मुल्स के वो पारलिमंट के तैट एलेक्शन लगने में वो जिस दिस्टस्पी नहीं रखते बहुत शुक्रिया डॉक्टर अतार रह्मान सब्ने में वक्त दिया अपनी राये के हाक में उन्होंने दलायल दिया लेकर उसको इसकी इंटर्पर्टिक लिए असम्बली के जरीए चीज़े होनी है अब इस वकत पाकिस्तान की जितनी बड़ी सियासी जमाते हैं उन में से कोई भी इस नक्ता नजर की हामी नहीं है बहर डॉक्टर साब की अपनी लाये है और अगर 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 अपनी वो बात करते रहते हैं और लोगों को हमवार करने में कामियाब हो जाते हैं तो फिर तो कुछी को इतरा दिया हुआ है अगर दूसरी जाने यही निजाम अगर हमवार हो जाते हैं, इसमें कमियां बेशियां, कोताहियां जो बहुत दूर कर लिए जाते हैं, यह असल बात बन्यादी है, जब तक सियासी जमातें और उनकी क्यादतें दुरस्त नहीं होंगी, और निजाम चलता नहीं रहे, उस वेलकम बैक नाज़ीन, जो से पहले हम बहस कर रहे थे, उसमें हमने शुरू में आपको बताया कि हमने एक पोल भी आज नाज़ीन को दिया था ट्विटर पे, कि क्या मुल्की मसायल का फौरी हल जो है, ताज़े इंतखाबात में है, तो शामी सब वो सुरत तो बदल चुक मसायल हाल हो सकते हैं, यह जनी चास्त फीज़न का मकर्ला पे होना जाएंगे, उनत्तर फीज़ने हैं, अच्छा साथ दूसरा, आप एक बास सुन ले, अब याकूब अख्तर अंसारी साथ ने साथियर अचाहिए, क्योंकि इसमें मुशर्ण जैसे सदर आ जाएंगे, और प और अरान से तर्की जाना था, लेकर अरान सकत तो वैलेट वीज़े पे जा रहे थे, क्योंकि गर कानूनी काम नी कर रहे थे, जब तक वो एरान, अरान का वीज़े तो था उनके पास, दूसरा, सस्पी जो काम मुकामते कोईटा के लियास और उनके एहले खाना, उनको मौत के घात उतार दिया गया, तो सरफरास बुक्टी साब टेलिको लाइन पर कोईटा से माजूद है, उनकी एहलिया, उनका बेटा, उनका एक बच्ची छोटी पोती, सब शहीद होगा है, स्लाव लेकुम सरफरास बुक्टी साब, वालेकुम स्लाव मौना में साब, बुक्टी शामी साब बहुत ही अफसोसनाक वाकिया है, इसका मुझे शुरू यहां से कर लेने दे, कि किसी बलोच ने, किसी पंजाबी को नहीं मारा है, यह देशतकर्दों ने पाकिस्तानी शहीद किये हैं, और जो देशतकर्दों का मकसद है, वो यही है, कि एथनिक बन्यादों पर लेकिल फॉल्ट लाइंग बनाना चाते हैं, यह मासूम लोग जो ट्रेवल कर रहे थे टूर्ज जरान और फिर जहां भी हमारे शहरी थे, और पाकिस्तान के अदूद के अंदर उनको इंटरसेप्ट किया गया, लेकिन यह अकिकत आपको पता है, कि जग दब यह इस तरह के इमिकरंस जाते हैं, तो वो ऐसे रूर्ट से इस्तमाल करते हैं, जो अंगाड़िड होते हैं, जो कच्छे रास्ते होते हैं, और गौर्मेंट की एतनी वहां पर पैजन्स नहीं होती है, बरहाल जो आपका सवाल था कुमक का, मैं आपको बताता है, यह बात, यह आदिए आल बलोचिस्तान, उनके साथ कमांडर सितन कमांड और आए माई सेल्फ और अमारे साथ आप भी वहां गए, जनाजे में भी गए, जी बिल्कुल गए, और हमने एक बहुत हाई लेवल मीटिंग वहां पर अटेंड की है, और उस मीटिंग में यह डिसाइड हुआ है, कि किसी बलोचिस्तान की डानमेक्स को, कि चार-चर-सो किलोमेटर पर कोई काओं नहीं है, बहुत बड़ा अलाका है, तो उसकी फजलिटीज बहुत ज्यादा है, बलोचिस्तान की बाते हैं, जी जहां तक ताज़ा कुमक की बात है, देखें, मैं यह समझता हूं कि आप दोनों वा बड़ा घुनोना जल्म, कोई बलोच की रवायत, हमारा रसम, हमारे रवाज, हमारे आबाव अजदाद, यह मुसाफरों को उतार के नहते मुसाफरों को कतल करना, यह कौन सी बलोचियत है, लानत ऐसी बलोचियत पे बलोच हम है, जो यहां पर बैठ के पाकिस्तान जिन्द प्रिकेशन तो रही हैं तो ये दोरोगी ठीक है बहुत शुक्री है आपने वक्त दिया बहुत शुक्री है आपके दौा करते हैं कि हालाद वहां पे आमनोमान की सुरत में बढ़ते रहे हैं आगे शाम सब वक्त तकरीम खत्म होगे लेकिन सर्फरास था राजा सर्फरास था कल हमने जिकर किया था वज़र्ग पेंशन रें इनको पेंशन नहीं मिल रही है थोड़ी सी गुफटगू हुई ये एक बैंक में मुलाजिम थे और जो निजी बैंक हो गया पहले सरकारी था और कईस बैंक सरकारी जो ते वो निजी हो चुके हैं अब ये उनीस सो अठानव से गए और बिल आखर ये खुकम जारी कराने में कामयाब हो गए है कि ये जो बैंक हैं सारे बैंक, इनके मुलाजमीन जो पेंशन याफ़ता है, उनकी पेंशनों में भी अधाफा किया जाए जिस तरह के दूसरे लोगों की पेंशन में अधाफा हुआ है मगर अब वो ठो ह मसला इनका हल करें और हजारों पेंशनर्स उनके खानदानों की दौाइं लें कियो राजा साथ अब आप बताईए जी बिल्कुल ठीक है बिसमिल्ला रखमार रखी मेरा नाम राजा मुहमद सर फरास खान है मैं 28-1998 को रिटायर हुआ था और मेरी 1321 रुपए अब किती सिवल सर्वेंट के मताबक मिले तो कम अजगा मेरी 30,000 के करीब पेंशन बनेगी और बकायजात भी उनको देने पढ़ेंगे नेशनल कमिशन फार यूमन राइट्स के चेर्मेन जस्टिस अली निवाज चौहान साब ने मेरे हक में फैसला किया था 9 मा की तवील तफशीश क अब यह बताईए आप कितने पेंशनल है इस वकत जिनको यह इस वकत तकरीबन चारों बैंक जो हैं अलाइट बैंक अभी बैंक यूबियल ना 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 ने अच्छा ठीक है काया कम अजगा तकरीबन 6,000 जो है ना वो अभी जिन्दा हैं बाकि जो है ना वो अल्ल इंप्लेमेंटेशन नहीं हो रही है और सिप्रीम कोर्ट में आपने दखास दिया आशा हामद वहाँ आपकी वकील हैं जी बिलकुल उनोंने सो मोटो लिया है आज खुद नोटस लिया है या यहाई एजाजी वकील है वो आपकी नहीं उनोंने मुझे एक टेडी पैसा भी लिया उन्हें और मेरा मुकदमा उन्हें खुद लड़ा और एक दिन उन्हें दो गंटे 25 मिट बैस किया और यकम जून को उन्हें एक गंटे 25 मिट चलें चलें राफ पर अब जिस्टिस हाकब निसार्फाब चीफ जस्टिस जिए उनकी दौाइं ले लें हजारों खानदानो की और इनकी फर्याद सुनने इनके तवस्ट से बाकी बैंकर्स और पैंशनर का केस पी सामने आगया ये तो बड़े मुझा है इनको तमगा बिलना चाहिए इनकी तवीर जो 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 उन्नी साल की बड़ी हमता है कभी इस अदालत में कभी यार कभी वहां बहुत शुक्र करें मैं अपने देखने वारें उसे द्रकास करना अभी नाजवान है दो चोड़ी बचशी बच्ची था कि रिए दौा किजए खुलूस नियद से उनके लिए अज़ा की ज़ा की जए आप सबसे खुदारेश चाहिए उसी बादिया का महमूद अली साब जो मशर्की पाकि के हो रहे जी उनकी बरसी है और यहां बड़े एक अजीम हमारे रहनमाते यहीं दफन हुए इसलामाबाद में शोरश काश्मीरी साब को जिकर भी और आगा शोरश काश्मीरी की याद में भी आज जलसा था गोवर्न पंजाब वहां आए थे और प्रेस कलब में उनकी याद बनाई गई और आज ही उनके जो बेटे हैं मसूत शोरश उनको पी टीवी से सुबक दोश कर दिया गया अब प्रोग्राम बखत्बा खत्म हो गया इजाज़े दीजिए नाजरीन मिलेंगे आप से अगले प्रोग्राम तब तक लिए लाह आखिस उनकी